एशिया कब 2022 में 28 अगस्त को भारत और पाकिस्तान के बीच मैच था जाहिर है कि इन दोनों देशों के बीच होने वाले इस मैच पर सभी की नजर थी इस क्रिकेट मैच में भारत ने पाकिस्तान को 5 फिकेट से हराया इसके बाद से सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी फैंस की नराज़की दिखाने के लिए कई पोस्ट किये गए मीडिया चैनल्स ने भी पीछे न रहते हुए ये वीडियो गुस्साई पाकिस्तानी फैंस का बताया ABP न्यूज ने भारत की बाद शो में ये वीडियो चलाते हुए इसे हाल का बताया उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान की हार के चलते वहाँ फैंस गुस्से में टीवी तोड़ रहे हैं और जैसा हमने कहा था ठीक वैसा ही हुआ एक क्रुकिट मैक से पाकिस्तान के जजबात बदल गए हिंदुस्तान से एशिया कप में मैच हाडने के बाद पाकिस्तान की जमीन से टीवी तूटने की आवाजे सुनाई देने लगी टांक्स नाउन भारत ने भी ये वीडियो चलाते हुए ऐसा ही दावा किया एशिया कप मैच में भारत के हाथों धोए गए पाकिस्तान को पाकिस्तानी पचा नहीं पा रहे सोशल मीडिया पर तरह तरह की तस्वीरें बारत हो रही है पाकिस्तान टीम की हार पर पाकिस्तान में टीवी तोड़ना एक रिवास सा बन गया है सोशल मीडिया के जरिये सामने आई टीवी तोड़ने के तस्वीर पाकिस्तान की है सोशल मीडिया पर वीडियो वारल है दावा किया जा रहा है कि भारत से मैच हारने पर पाकिस्तान की जनता आपने क्रिकिटस से इतनी नाखुश थी कि उन्होंने टीवी तक तोग दिया इंडिया टीवी ने भी ये वीडियो हाल की मैच के बाद का बता कर ट्वीट किया लेकिन जब Alt News ने जाच की तो पाया कि ये वीडियो 28 अगस्त को हुई मैच के बाद का नहीं है वीडियो की क्वालिटी काफी खराब है इससे हमें शक हुआ कि ये वीडियो शायत पुराना है इस आधार पर हमने यूटूब पर कीवद सर्च किया 16 जून 2019 को ये वीडियो यूटूब पर अप्लोड किया गया था यहां इतना तो साफ है कि ये वीडियो हाल की मैच के बाद का नहीं हो सकता यहाँ इस पाकिस्तानी फैंग की बात सुनकर हमें मालूम हुआ कि ये वीडियो बंगलादेश के साथ हुई मैच के बात का है आज पाकिस्तान के हारने पे हम बहुत ज़्यादा दिल हमारे रो रहे हैं पाकिस्तानी न्यूस चैनल समा टीवी ने भी 27 सितंबर 2018 को इस वीडियो के बारे में खबर दी थी ध्यान डे की 26 सितंबर 2018 को एशिया कप क्रिकेट मैच में बंगलादेश बना पाकिस्तान का मैच हुआ था जिसमें बंगलादेश ने पाकिस्तान को 37 रनों से हराया था यानि टीवी तोड रहे इन पाकिस्तानी फैंस का वीडियो असल में 2018 में बंगलादेश में हुई हार के बात का है लेकिन मीडिया चैनल्स ने बिना वेरिफाई किये इसे हाल का वीडियो बता दिया झाल